तो दोस्तों आज से हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं उत्तर प्रदेश जीके को, ठीक है। उत्तर प्रदेश जीके को आज से स्टार्ट करेंगे। लेखपाल एग्जाम में आपके जितने भी संभावित प्रश्न पूछे जा सकते हैं उत्तर प्रदेश की जनरल नॉलेज से, सारे प्रश्नों को हम लोग अच्छे से पूरा कवर करेंगे। साथ ही साथ दोस्तों 3000 से अधिक, ठीक है, 3000 से अधिक जो सबसे महत्वपूर्ण आपके एमसीक्यूज़ रहेंगे तो उन सभी एमसीक्यूज़ को भी हम लोग अपनी इस सीरीज़ में कवर करेंगे, ठीक है। डेली क्लासेस रहेंगी आपकी, एक दिन हम लोग थ्योरी पढ़ेंगे और एक दिन हम लोग पढ़ेंगे एमसीक्यूज़ को। जो डेली जो 30 सबसे इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ हो सकते हैं, तो एक दिन हम लोग थ्योरी पढ़ेंगे और एक दिन एमसीक्यूज़ पढ़ेंगे, ठीक है। तो उत्तर प्रदेश के इतिहास से हम लोग प्रारंभ करेंगे आज की क्लास में कि उत्तर प्रदेश में जो उत्तर प्रदेश का नाम था, उत्तर प्रदेश कैसे पड़ा, पहले इसका नाम क्या था, साथ ही साथ उसकी राजधानियाँ थीं जो उत्तर प्रदेश की, जैसे कि वर्तमान में राजधानी तो लखनऊ है, लेकिन कब आगरा थी, कब इलाहाबाद थी, तो ऐसा ही सब कुछ, ठीक है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों उत्तर प्रदेश के नाम से। तो दोस्तों जो उत्तर वैदिक काल था, जैसा कि उत्तर वैदिक काल है, उसमें उत्तर प्रदेश का नाम था दोस्तों ब्रह्म ऋषि देश। क्या था? तो उत्तर वैदिक काल में उत्तर प्रदेश को ब्रह्म ऋषि देश या फिर मध्य देश के नाम से भी भैया जाना जाता था। किस नाम से? उत्तर वैदिक काल में ब्रह्म ऋषि देश या फिर मध्य देश के नाम से भी जाना जाता था। अब क्या हुआ दोस्तों, 1836 से उत्तर प्रदेश को क्या कहा जाने लगा? 1836 से उत्तर प्रदेश को भैया कहा जाने लगा उत्तर पश्चिम प्रांत, ठीक है। उसके बाद फिर नाम परिवर्तित हुआ तो 1877 में दोस्तों अंग्रेज़ों ने क्या किया, जो हमारा आगरा है, ठीक है, आगरा और अवध, आगरा और अवध के क्षेत्र को दोस्तों मिला के 1877 में अंग्रेज़ों ने एक छोटे से क्षेत्र का निर्माण किया। उसको क्या कहा, क्योंकि आगरा और अवध बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट था उन लोगों के लिए, तो उसको उन लोगों ने संयुक्त प्रांत नाम दिया, ठीक है, संयुक्त प्रांत नाम दिया। अब फिर से उत्तर प्रदेश का नाम परिवर्तित हुआ तो 1937 से उत्तर प्रदेश, जो पूरा उत्तर प्रदेश का क्षेत्र था, 1937 से पूरे उत्तर प्रदेश के क्षेत्र को अपना संयुक्त प्रांत नाम मिला, ठीक है। उसके पहले क्या नाम था? तो उसके पहले सिर्फ अवध और आगरा के क्षेत्र को ही कहा जाता था, ठीक है, संयुक्त प्रांत। लेकिन 1937 से 1950 तक जब उत्तर प्रदेश का नाम उत्तर प्रदेश हो गया, तब तक उत्तर प्रदेश का नाम क्या था? संयुक्त प्रांत था। हमारा जैसे ही संविधान लागू हुआ तो 26 जनवरी 1950 से पूरे प्रांत को उत्तर प्रदेश नाम दिया गया, ठीक है। तो ये तो हो गया उत्तर प्रदेश का नाम कि कैसे उत्तर प्रदेश नाम पड़ा। अब देखते हैं कि राजधानियाँ क्या क्या थीं। तो दोस्तों 1837 में उत्तर प्रदेश की राजधानी, सॉरी 1836 में उत्तर प्रदेश की राजधानी थी हमारी आगरा। अब 1857 की क्रांति हुई भैया, बहादुर शाह जफर को जेल भेज दिया गया, ठीक है, जो अंतिम मुगल शासक थे ना बहादुर शाह जफर, तो इनको कहाँ भेज दिया गया था? 1857 की क्रांति के बाद ये क्योंकि दिल्ली का नेतृत्व कर रहे थे तो अंग्रेज़ों ने इन्हें पकड़ के जेल भेज दिया था। तो अब पूरा आगरा पे शासन किसका था? आगरा पे तो अंग्रेज़ों का ही शासन था, ठीक है। तो आगरा के बाद 1858 से इलाहाबाद को उत्तर प्रदेश की राजधानी बनाया गया, ठीक है। अब 1921 में फिर से राजधानी परिवर्तित की गई। तो 1921 में आंशिक रूप से क्या होगी राजधानी? तो 1921 से भैया आंशिक रूप से राजधानी बना दी गई लखनऊ, ठीक है। अब 1935 में दोस्तों पारित हुआ भारत शासन अधिनियम। क्या पारित हुआ था? 1937 में एक अधिनियम था जिसको कहा जाता था भारत शासन अधिनियम 1935। तो दोस्तों 1935 में उत्तर प्रदेश का पूर्णतः उत्तर प्रदेश की राजधानी कर दी गई लखनऊ। क्या कर दी गई? लखनऊ। तो ये चारों जो राजधानी परिवर्तित हुई, पहली आगरा थी, फिर हो गई हमारी इलाहाबाद, फिर आंशिक रूप से लखनऊ को बना दिया गया, और जैसा कि वर्तमान में लखनऊ राजधानी है हमारी, तो ठीक है। आपसे पूछा जा सकता है कि कब बनाई गई थी, तो हम लोगों ने जैसा कि पढ़ा 1935 में बनाई गई थी। चलिए अब देखते हैं दोस्तों कि हमारे राज्य का पुनर्गठन कब हुआ था। तो दोस्तों उत्तर प्रदेश का पुनर्गठन हुआ था 1 नवंबर 1956 को, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है, बिल्कुल पूछा जा सकता है, ठीक है। लेकिन आपको तो पता ही होगा, पढ़ चुके हैं भैया आप, 1 नवंबर 1956 से उत्तर प्रदेश का जो पुनर्गठन था, पुनर्गठन हुआ उत्तर प्रदेश का। साथ ही साथ दोस्तों 9 नवंबर 2000 को, कब? 9 नवंबर 2000 को उत्तर प्रदेश के जो 13 पहाड़ी ज़िले हैं ना हमारे, उनको काट के उत्तराखंड राज्य का निर्माण किया गया। तो आपसे ये भी पूछ लिया जा सकता है कि उत्तर प्रदेश से उत्तराखंड कब विभाजित हुआ था, तो 9 नवंबर 2000 को हमारा उत्तर प्रदेश से उत्तराखंड विभाजित हुआ था। और कितने राज्यों को काट के, सॉरी कितने जिलों को काट के बनाया गया था, तो भैया 13 पहाड़ी ज़िले थे जो, उनको काट के, ठीक है। अब बात करते हैं दोस्तों उत्तर प्रदेश की जो राजकीय भाषा है, राजकीय भाषा के बारे में। तो 1947 में उत्तर प्रदेश की राजकीय भाषा क्या बना दी गई? प्रथम राजकीय भाषा थी उत्तर प्रदेश की हिंदी, ठीक है। क्या थी उत्तर प्रदेश की राजकीय भाषा? तो भैया हिंदी थी। 1947 में उत्तर प्रदेश की राजकीय भाषा का जो बनाई गई हिंदी। उसके बाद दोस्तों 1989 में उर्दू को द्वितीय राजभाषा बनाया गया। कब बनाया गया? 1989 में उर्दू को उत्तर प्रदेश की द्वितीय राजभाषा बनाया गया। सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं, ठीक है।
चलिए अब बात करते हैं बेसिकली उत्तर प्रदेश के जो एग्ज़ाम होते हैं उनमें सब में ये क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। उत्तर प्रदेश का राजकीय पुष्प कौन सा है, पक्षी कौन सा है, जानवर कौन सा है राजकीय, ठीक है। तो सारे डिस्कस करेंगे हम लोग, कोई भी क्वेश्चन आपका पेपर में छूट नहीं पाएगा। ओके, चलिए तो राजकीय पशु के बारे में बात करें दोस्तों तो बारहसिंघा, ठीक है, बारहसिंघा है उत्तर प्रदेश का राजकीय पशु। आप में से मैक्सिमम लोगों को पता होगा, मुझे पता है, ठीक है। अब बात करते हैं दोस्तों उत्तर प्रदेश के राजकीय पक्षी के बारे में, तो सारस अथवा क्रौंच, सारस को ही क्रौंच कहा जाता है, तो ये है उत्तर प्रदेश का राजकीय पक्षी। अब बात करें राजकीय वृक्ष कौन सा है, तो भैया अशोक, ठीक है, अशोक वृक्ष है उत्तर प्रदेश का राजकीय वृक्ष। अब बात करें दोस्तों राजकीय पुष्प के बारे में तो पलाश, ठीक है, और ये कब से है उत्तर प्रदेश का राजकीय पुष्प, तो भैया 4 जनवरी 2011 से इसको मान्यता प्राप्त है उत्तर प्रदेश के राजकीय पुष्प की। चलिए अब देखते हैं उत्तर प्रदेश का राजकीय खेल क्या है, जल्दी से बताइए। हॉकी है भैया उत्तर प्रदेश का राजकीय खेल। ओके, राजकीय चिन्ह के बारे में बात करें दोस्तों तो एक वृत्त में दो मछली तथा एक तीर, ठीक है, ऐसा कोई वो रहता है ना हमारा राजकीय चिन्ह, इसमें एक तीर और दो मछली। और ये कब स्वीकृत किया गया था, तो ये दोस्तों अगर पूछा जाए कि उत्तर प्रदेश का जो राजकीय चिन्ह है जिसमें दो मछली और एक तीर रहता है, तो वो स्वीकृत किया गया था दोस्तों 1938 में। ओके, चलिए अब बात करते हैं दोस्तों राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र, ठीक है, यानी कि नेशनल कैपिटल रीजन, ठीक है, इसको एनसीआर भी कहा जाता है। एनसीआर में देखते हैं कि कितने हमारे क्षेत्र कौन कौन से हैं जो एनसीआर में शामिल हैं। तो दोस्तों 6 हमारे जो ज़िले हैं, जैसे मेरठ, गाज़ियाबाद, गौतम बुद्ध नगर, बुलंदशहर, हापुड़ और बागपत, तो ये सब राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में शामिल हैं। साथ ही साथ अब बात करें राज्य विधानमंडल की, तो द्विसदनात्मक है, ठीक है, हमारी राज्य विधानमंडल एक है विधानसभा और एक विधान परिषद। चलिए अब बात करें दोस्तों राज्य विधानमंडल, ये तो हो ही गया। राज्य विधानसभा का प्रथम गठन, ठीक है, तो कब हुआ था राज्य विधानसभा का प्रथम गठन, तो ये हुआ था हमारा जुलाई 1937 में, ठीक है। उत्तराखंड बनने के पहले यानी कि नवंबर 2000 के पहले विधानसभा सदस्यों की कुल संख्या कितनी थी, तो दोस्तों उत्तराखंड बनने से पहले टोटल थे 425 विधानसभा सदस्य।
चलिए आगे देखते हैं। तो वर्तमान में विधानसभा में कुल सदस्यों की संख्या कितनी है दोस्तों? तो वर्तमान में विधानसभा में कुल सदस्यों की संख्या है 404, जिसमें 403 तो चुनाव लड़के पहुंचते हैं विधानसभा तक, बाकी जो एक है उसको मनोनीत किया जाता है। ठीक है, किसके द्वारा? राज्यपाल के द्वारा। चलिए अब पूर्वांचल, पश्चिमांचल, मध्यांचल व बुंदेलखंड में विधानसभा की सीटें कितनी हैं? तो दोस्तों पूर्वांचल में है 162 सीटें, पश्चिमांचल में है 149 सीटें, मध्यांचल में है 73 सीटें और बुंदेलखंड रीजन है यहाँ है 19 सीटें। ओके, अब बात करें दोस्तों 15वीं विधानसभा में महिला सदस्य कितनी थी? तो दोस्तों 15वीं विधानसभा में 23 महिला सदस्य थीं, यानी कि टोटल सदस्यों का 5.7%। ओके, अब बात करें दोस्तों वर्तमान यानी कि 16वीं विधानसभा में महिला सदस्यों की संख्या कितनी है? तो दोस्तों वर्तमान में 35 महिला सदस्य हैं हमारी विधानसभा में, जो प्रतिशत है टोटल का 8.68%। ठीक है, अब कुछ और इम्पोर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं हम लोग। तो दोस्तों सर्वाधिक विधानसभा सीटों वाला जिला कौन सा है हमारे उत्तर प्रदेश में? ठीक है, तो दोस्तों सर्वाधिक विधानसभा सीटों वाला जिला है हमारा इलाहाबाद। कितनी विधानसभा सीटें हैं? तो भैया 12 विधानसभा सीटें हैं इलाहाबाद में। ठीक है, अगला है कि सबसे कम विधानसभा सीटों वाला जिला कौन सा है? तो दोस्तों सबसे कम विधानसभा सीटों वाला हमारा है श्रावस्ती, महोबा और चित्रकूट। ठीक है, ये तीनों जो ज़िले हैं इन सब में कितनी है विधानसभा की सीटें? दो दो विधानसभा की सीटें हैं। हमारा श्रावस्ती हो गया, महोबा हो गया या फिर चित्रकूट हो गया। ठीक है, कितनी है इनमें? तो तीनों में है दो दो। अगला देखें तो दोस्तों सबसे कम जो ये तो पॉइंट हो ही गया हमारा, राज्य विधानसभा में आरक्षित सीटों की संख्या कितनी है? तो दोस्तों जो हमारी विधानसभा है उत्तर प्रदेश की, इसमें टोटल 89 सीटें आरक्षित हैं। ठीक है, जिसमें से 85 सीटें हैं हमारी एससी कैटेगरीज के लोगों के लिए, जबकि 4 सीटें हैं एसटी कैटेगरी के लिए, यानी कि शेड्यूल्ड ट्राइब के लिए। ठीक है, अब बात करें दोस्तों विधान परिषद का उत्तर प्रदेश में गठन कब किया गया था? तो दोस्तों 1937 में उत्तर प्रदेश में विधानसभा का गठन किया गया था। चलिए अगला क्वेश्चन है इसमें, उत्तराखंड निर्माण के पहले विधान परिषद सदस्यों की कुल संख्या कितनी थी? तो भैया उत्तराखंड के निर्माण के पहले 108 थी विधान परिषद के सदस्यों की संख्या। वर्तमान में विधान परिषद सदस्यों की संख्या कितनी है? तो दोस्तों 100 वर्तमान में है उत्तर प्रदेश में विधान परिषद के सदस्यों की संख्या। अब बात करें लोकसभा सीटों की, तो वर्तमान में दोस्तों 80 लोकसभा सीटों के सदस्य उत्तर प्रदेश से चुने जाते हैं। ठीक है, प्रदेश में अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के लिए लोकसभा में आरक्षित सीटों की संख्या कितनी है? तो दोस्तों उत्तर प्रदेश से 17 सीटें आरक्षित रहती हैं अनुसूचित जाति के लिए, यानी कि एससी कैटेगरीज के लिए, जबकि एसटी कैटेगरी है जो उसके लिए कोई भी सीट आरक्षित नहीं है। अगला पॉइंट देखें दोस्तों तो मतदाताओं की संख्या की दृष्टि से उत्तर प्रदेश में सबसे अधिक स्थान किस जिले का है? तो भैया गाजियाबाद और बागपत, इनमें सबसे अधिक मतदाता हैं। ठीक है, गाजियाबाद है दोस्तों सबसे बड़ा संसदीय क्षेत्र, ठीक है, मतदाताओं की संख्या का, जबकि जो बागपत है ये सबसे छोटा हमारा संसदीय क्षेत्र है, इसमें सबसे कम मतदाता हैं भैया बागपत में। अगला देखें दोस्तों तो प्रदेश में राज्यसभा सीटों की कुल संख्या कितनी है? तो राज्यसभा में चुने जाते हैं भैया उत्तर प्रदेश से 31 सदस्य टोटल। ठीक है, लोकसभा में कितने चुने जाते हैं? तो लोकसभा में 81 चुने जाते हैं। ठीक है, 81 नहीं 80, जबकि राज्यसभा में 31 सदस्य चुने जाते हैं। चलिए अब बात करते हैं दोस्तों न्यायिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण केंद्र, तो कहाँ पर स्थित है न्यायिक अनुसंधान और प्रशिक्षण केंद्र? तो भैया ये है हमारा लखनऊ में। और कब से है ये? तो 1986 में इसका गठन कर दिया गया था। अब बात करें उच्च न्यायालय, यहाँ हाई कोर्ट है ना जो हमारा, तो ये कहाँ पर स्थित है? तो यह हाई कोर्ट है उत्तर प्रदेश का इलाहाबाद में, और इसकी खंडपीठ कहाँ है? तो खंडपीठ है लखनऊ में। अब बात करें दोस्तों उच्च न्यायालय की उत्तर प्रदेश में स्थापना कब हुई थी? तो 1866, ठीक है, 1866 में उत्तर प्रदेश में उच्च न्यायालय की स्थापना आपकी हो गई थी। चलिए अगला पॉइंट है दोस्तों आर्थिक अपराधों के लिए विशेष न्यायालय, पारिवारिक मामलों हेतु पारिवारिक न्यायालयों की शुरुआत कब से हुई थी? तो 1984 से। ठीक है, अगला क्वेश्चन है दोस्तों जमींदारी उन्मूलन कानून 1950 लागू हुआ, कब लागू हुआ था उत्तर प्रदेश में जमींदारी उन्मूलन कानून? तो ये आपका ग्राम समाज विकास और ग्रामीण जानकारी के लिए भी इम्पोर्टेंट है। 1 जुलाई 1952 से दोस्तों ये कानून उत्तर प्रदेश में लागू हो गया था। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखें तो प्रदेश में कुल 6 औद्योगिक न्यायाधिकरण हैं। कौन कौन से हैं औद्योगिक न्यायाधिकरण? तो इलाहाबाद हो गया, लखनऊ, मेरठ, आगरा, कानपुर और गोरखपुर, 6 हमारे औद्योगिक न्यायाधिकरण हैं। अब दोस्तों बात करें प्रदेश में श्रम न्यायालय की, तो 20 टोटल हमारे प्रदेश में श्रम न्यायालय हैं।
बात करें दोस्तों मंडलों और संभाग जो होते हैं, मंडल कितने हैं उत्तर प्रदेश में, तो भैया 18 मंडल हैं उत्तर प्रदेश में, ठीक है। अब बात करें आखिरी मंडल कौन सा था, तो 2008 में अलीगढ़ को 18वां मंडल बनाया गया था, ठीक है। कब बनाया गया था, तो उत्तर होगा आपका 2008 में। बात करें दोस्तों सबसे बड़े संभाग यानी कि मंडल कौन कौन से हैं, तो जो कानपुर, लखनऊ, मेरठ, ठीक है, ये तीनों सबसे बड़े संभाग हैं क्योंकि इनमें 6-6 ज़िले हैं। सबसे छोटे के बारे में बात करें दोस्तों तो मिर्ज़ापुर, आजमगढ़, बस्ती, झांसी और सहारनपुर, ठीक है। कितने हो गए? मिर्ज़ापुर, आजमगढ़, बस्ती, झांसी और सहारनपुर, यानी कि 5, ठीक है। इन सभी में कितने कितने ज़िले हैं, तो 3-3 ज़िले हैं दोस्तों, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो राज्य में नगरों छोटे बड़े की कुल संख्या कितनी है, तो दोस्तों राज्य में 915 कुल हमारे नगर हैं, ठीक है। छोटे नगर हों या फिर बड़े नगर हों, कितने नगर हैं भैया? 915 कुल नगर हैं। बात करें दोस्तों जनगणना के समय जनगणना नगर कितने थे उत्तर प्रदेश में, तो 267 जनगणना नगर थे। दोस्तों सर्वाधिक जनगणना नगरों वाला जिला, तो बात करें सर्वाधिक जनगणना नगरों वाला जिला तो वाराणसी, इसमें 34 जनगणना जिले थे। बात करें दोस्तों जनगणना के समय वैधानिक नगर कितने थे उत्तर प्रदेश में, तो 648 वैधानिक नगर थे भैया, ठीक है, जो जनगणना 2011 हुई थी ना, इसके अनुसार। चलिए अब बात करें दोस्तों सर्वाधिक व सबसे कम वैधानिक नगरों वाले जिले कौन से हैं, तो सबसे अधिक वैधानिक नगरों वाला जिला है बदायूं और सबसे कम वैधानिक नगर वाला है श्रावस्ती, ठीक है। जिलों की दोस्तों संख्या आप सभी को पता होगा, 75 जिले हैं हमारे उत्तर प्रदेश में। तहसीलों की संख्या के बारे में दोस्तों बात करें तो 313 तहसीलें पहले से सृजित थीं, जबकि 7 तहसीलें उत्तर प्रदेश में 2013 में जोड़ दी गई थीं। कितनी हो गई टोटल? 320 तहसीलें। ओके, चलिए आगे देखें तो दोस्तों सर्वाधिक तहसीलों वाला जिला कौन सा है, तो भैया सर्वाधिक तहसीलों वाला जिला है उत्तर प्रदेश का इलाहाबाद। कितनी तहसीलें हैं? 8 तहसीलें हैं। ब्लॉक के बारे में बात करें दोस्तों कि कितने ब्लॉक हैं उत्तर प्रदेश में, तो भैया 821 ब्लॉक हैं टोटल, ठीक है। राज्य में योजनाबद्ध नगर कितने हैं, तो 3 योजनाबद्ध नगर हैं दोस्तों। ग्रेट नोएडा हो गया, ग्रेटर नोएडा हो गया और न्यू कानपुर सिटी।
अब बात करें दोस्तों नगर निकायों वाले कुल नगर कितने हैं, तो दोस्तों 630 नगर हैं नगर निकायों वाले। नगर निकाय जो निगम होते हैं वो कितनी हैं, तो 13 नगर निकाय निगमें हैं। नवीनतम है दोस्तों 2009 में सृजित हुई थी सहारनपुर। ठीक है, सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं, कोई भी पूछ लिया जा सकता है आपसे पेपर में। अब बात करें दोस्तों नगर निकाय जो पालिका नगर पालिका परिषद होती हैं तो कितनी संख्या है इनकी, तो 194 कुल नगर पालिका परिषद है। नगर निकाय जो नगर पंचायतें होती हैं दोस्तों, इनके बारे में बात करें तो 423 नगर पंचायतें हैं भैया उत्तर प्रदेश में। दोस्तों कुल जिला पंचायतों के बारे में बात करें तो 75 जिला पंचायतें हैं। जैसे कि हमारे 75 जिले हैं ना, तो उन सभी के लिए एक जिला पंचायत है। क्षेत्र पंचायत दोस्तों 821 हैं। न्याय पंचायतें दोस्तों 8135 हैं हमारे उत्तर प्रदेश में। ग्राम पंचायतें या ग्राम सभाएं दोस्तों 51,914। ठीक है, कुल आबाद ग्राम के बारे में दोस्तों बात करें तो 97,941 कुल आबाद ग्राम है उत्तर प्रदेश में। कुल ग्रामों के बारे में बात करें दोस्तों तो 1,07,452। ठीक है, 1,07,452 कुल ग्राम हैं भैया उत्तर प्रदेश में, बहुत ज़्यादा गांव हैं। बात करें दोस्तों बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट, पंचायतों में महिलाओं को आरक्षण कितना प्रदान किया गया है, तो पंचायतों के जो चुनाव होते हैं ना प्रधानी के लिए, उसमें 33% आरक्षण महिलाओं को दिया गया है, यानी कि 1/3 लगभग। ठीक है, वैसे 1/3 33 सही 1/3 होता, लेकिन लगभग उतना ही है। अब बात करें दोस्तों प्रदेश में कुल कारागार संस्थाएं हैं तो 65 कारागार हैं उत्तर प्रदेश में। प्रदेश में जिला कारागारों की संख्या है दोस्तों 54। उत्तर प्रदेश में उप कारागारों की संख्या है दोस्तों 3, जो है हमारे ज्ञानपुर, महोबा और देवबंद में। प्रदेश में दोस्तों केंद्रीय कारागारों के बारे में बात करें तो 5 केंद्रीय कारागार हैं, जो कि हैं बरेली, आगरा, वाराणसी, फतेहगढ़ और नैनी में। नैनी कहाँ पे है? नैनी है इलाहाबाद के पास। ठीक है, बात करें दोस्तों प्रदेश में आदर्श कारागार कौन सा है, तो लखनऊ में एक आदर्श कारागार स्थित है। प्रदेश में नारी बंदी निकेतन, तो एक नारी बंदी निकेतन है। किशोर सदन यानी अल्पवयस्क कारागार, जहां बच्चे अगर कोई क्राइम करें तो वहां कारागार कौन सा है, तो भैया बरेली में है किशोर सदन। संपूर्णानंद कारागार प्रशिक्षण संस्थान, तो ये है दोस्तों हमारा लखनऊ में, जो कि स्थापित किया गया था 1940 में। ठीक है, अब बात करें दोस्तों प्रदेश का पहला केंद्रीय कारागार कौन सा था, तो दोस्तों बरेली में 1837 में निर्मित किया गया था प्रदेश का पहला केंद्रीय कारागार। अगला देखें दोस्तों तो प्रथम बार राष्ट्रपति शासन कब लगा था भैया उत्तर प्रदेश में, बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट।
तो दोस्तों 25 फरवरी 1968 को, ठीक है, रट लीजिए ये तारीख बिल्कुल, 25 फरवरी 1968 को प्रदेश में पहली बार राष्ट्रपति शासन लगा था। और ये कब तक लगा रहा था? यह एक साल लगातार 25 फरवरी 1969 तक चला ये राष्ट्रपति शासन, ठीक है।